नमस्कार, आज हम आए हैं Basantpur Colony, Faridabad के Basantpur Colony में आए हैं। यहाँ पे बाढ़ की वजह से स्थिति काफ़ी ख़राब हो चुकी है, जिसकी वजह से लोगों को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। जैसे कि आप देख सकते हो काफ़ी घरों में पानी घुसा पड़ा हुआ है और जो काम पे जाते हैं वो चल के जाते हैं, जिसकी वजह से वो काफ़ी ज़्यादा बीमारियों का सामना करना पड़ रहा है उनको। जैसे ये पानी निकलता जाएगा काफ़ी और बीमारियाँ साथ साथ आई जाएगी। तो इसलिए अमृता अस्पताल Faridabad में Basantpur Colony में एक मेडिकल कैंप यहाँ पे लगाया गया है। इस मेडिकल कैंप में आप देख सकते हैं दो डॉक्टर्स रहेंगे और दो से चार नर्सेस भी रहेंगे। आइए हम डॉक्टर से ही पूछते हैं कि कैसे यहाँ पे कैसे चल रहा है। डॉक्टर, डॉक्टर ये मैं Amrita Hospital Faridabad में ये कैंप सेटअप किया है, आप क्या कहना चाहते हैं?
हेलो।
यहाँ पे कितने पेशेंट्स आ रहे हैं?
हाँ, पेशेंट लोड तो अच्छा खासा है क्योंकि काफ़ी लोग प्रभावित हुए हैं इस बाढ़ से। आ, क्षेत्र में आने में भी समस्या होती है, लेकिन क्राउड वर्क अच्छा है, पेशेंट मतलब कि अच्छा लोड आ रहे हैं। और कई आ, जैसे वार्ड में इन्फेक्शन, आंखों के इन्फेक्शन, त्वचा के इन्फेक्शन, अलग अलग इन्फेक्शन तो जो है वो केसेस आ ही रहे हैं। लोग सच्ची में यहाँ पर अच्छे खासे प्रभावित हैं।
क्या क्या सेवाएं यहाँ पे अभी उपलब्ध हैं?
यहाँ से ऑलमोस्ट हम लोग जितनी ओपीडीज, जितने डिपार्टमेंट्स की ओपीडीज कवर कर सकते हैं उतनी हम ओपीडीज कवर करके पेशेंट को आ, एक सह, सही मार्गदर्शन देके, जो कुछ मरीज यहाँ पे ऐसे भी है जिनका पहले से इलाज चल रहा है, लेकिन बाढ़ की वजह से उनके द, कई दस्तावेज पानी में जा चुके हैं तो नहीं रह पाए हैं, तो वो अपना इलाज और संपर्क, कुछ एक्सरेज, कुछ महत्वपूर्ण एमआरआई की जांचें वगैरह वो सब नहीं मिल पाती हैं। तो वैसे पेशेंट भी कई आते हैं, तो उसको हम मार्गदर्शित करते हैं कि कहाँ जाना उनके लिए उचित रहेगा।
यहाँ से कोई रेफरेंस हो रही है, मतलब रेफर कर रहे हैं?
रेफरेंसेस रेफरेंसेस बिल्कुल हो रहे हैं यहाँ से। कई ऐसे केसेस हैं जिनमें रेफरेंसेस हमको करने पड़े हैं।
Thank you so much doctor.
Thank you.
जैसे कि डॉक्टर ने कहा यहाँ पे पिछले तीन दिनों से ये कैंप चल रहा है। ऑलमोस्ट तीन सौ से ज़्यादा अधिक लोग यहाँ पे आए हैं। तो ये कैंप में अभी ये सेवाएं डॉक्टर, जैसे कि डॉक्टर ने बोला है कि दवाइयाँ उपलब्ध है और कंसल्टेशन है यहाँ पे, जैसे कि किसी को का, का खांसी जुकाम वगैरह हो तो ये कंसल्टेशन के लिए आ सकते हैं। यहाँ पे अगर कुछ उनको गड़बड़ लगा कि इससे ज़्यादा कोई स्पेशलिटी की आवश्यकता है करके, तो ये अपने अस्पताल पे रेफर भी कर सकते हैं। और यहाँ पे एम्बुलेंस भी लगा रखा है, जिससे यहाँ से अगर कोई इमरजेंसी सिचुएशन आए तो नज़दीकी अस्पताल तक ये पहुँचा पाए। और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कैंप में सारी दवाइयाँ हैं, नर्सेस हैं, सारे दवाइयाँ मुफ्त मिल रहे हैं। ये जैसे ही डॉक्टर की कंसल्टेशन के बाद जो जो दवाइयाँ इनको चाहिए होंगी वो सारे दवाइयाँ यहाँ पे उपलब्ध है। वैसे बाढ़ की स्थिति थोड़ी कम हो रही है आजकल, क्योंकि पानी घर से थोड़ा थोड़ा निकलने लगा हुआ है। तो अब और भी अगर ये कैंप कैंप आगे भी बढ़ाना हो तो शायद वो भी अमृता अस्पताल करेंगे।